दोस्तों very good morning to all of you. आज के शानदार वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का पहला प्रश्न बना है कि हाल ही में डीआरडीओ ने पांचवी पीढ़ी के Python five missile, Python five missile का सफल परीक्षण किया है। यह किस टाइप की मिसाइल है? तो ये जो मिसाइल है पाइथन फाइव, ये पहले तो बात यह है कि ये पांचवी पीढ़ी की मिसाइल है और इसको, ये जो मिसाइल है ये एयर टू एयर मिसाइल है, यानी कि ये हवा से हवा में मार करने की क्षमता रखती है। मिसाइलों का टाइप अलग-अलग होता है दोस्तों, आपको पता होना चाहिए। जैसे कि कुछ मिसाइलें होती हैं जो ज़मीन से, ये ज़मीन का स्तर है, ज़मीन से हवा में मारने की क्षमता रखती हैं। कुछ होती हैं कि वो हवा से ज़मीन में मारने की क्षमता रखती हैं। कुछ ज़मीन से ज़मीन और कुछ हवा से हवा में मार करने की क्षमता रखती हैं। इनमें से ये जो पाइथन फाइव मिसाइल है ये हवा से हवा में मार करने की क्षमता रखती है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब इस फोटो को आप लोग देख सकते हैं, इस फोटो में क्या लिखा है, पाइथन फाइव मिसाइल तेजस फायर्स, यानी कि जो हमारा तेजस फाइटर प्लेन है एल सी ए तेजस, यानी कि लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस, उसमें इस मिसाइल को फिट कर दिया गया था और उसने इसको फायर करके एक सटीक निशाना बनाकर उसको गिराया था। तो इस वजह से ये भी प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है कि इसको कौन से एयरक्राफ्ट से, तो तेजस से इसको लॉन्च किया गया था। साथ ही साथ में आ, आगे चलते हैं, क्वेश्चन बनेगा इंटरनेशनल डांस डे, अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो हर साल 29 अप्रैल को। कब मनाया जाता है? Every year twenty ninth of April को, हर साल ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अप्रैल, 29 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय डांस दिवस मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं अंतर्राष्ट्रीय डांस डे जो कि हर साल 29 अप्रैल को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर मैंने आपके लिए एक लिस्ट निकाल रखी है स्टैटिक जीके की। ये एग्ज़ाम में एक प्रकार, प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं जिसमें कि आपसे फॉल्क डांस के बारे में पूछा जाता है। किसी भी राज्य का कोई एक नृत्य होता है वो एग्ज़ाम में पूछा जाता है। लेकिन मैंने जो आपको ये लिस्ट दिखाई है इसमें सिर्फ वो वाले डांस के फॉर्मेट हैं जो कि एग्ज़ाम में बार-बार रिपीट होते हैं या फिर जिनके पूछे जाने के चांसेस कुछ ज़्यादा हैं। तो जैसा कि अगर हम लोग यूपी से देखें तो यूपी के कौन-कौन से डांस के फॉर्मेट हैं जो ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो यूपी में नौटंकी, रासलीला, कजरी, झोरा, छपेली, जैता, ये सब पूछा जाता है। गुजरात का गरबा, गुजरात का गरबा, डांडिया रास, तिपन्नी, जूरियम, भवाई, ये सब गुजरात के हैं। कथकली बहुत अच्छे से सुना होगा, कथकली केरला का है, मोहिनीअट्टम केरला, उसके बाद में ओट्टम केरला, इसके बाद में कुचिपुड़ी बहुत ज़्यादा पूछा है, कुचिपुड़ी ये आंध्र प्रदेश का डांस है, ठीक है। इसी प्रकार से आपको ये पूरा लिस्ट दे रखा है, सिर्फ बताने से आपको चीज़ें याद नहीं होंगी। ये एक ऐसी चीज़ है जिसको जब तक आप मेमोराइज नहीं करेंगे, आंख बंद करके इसका रिवीजन नहीं करेंगे, तब तक ये आपके जहन में नहीं बैठेगी। तो आप इस pdf को डाउनलोड करके इसका स्क्रीनशॉट भी चाहें तो ले सकते हैं, इसको आपको रिवीजन करना है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन बनेगा, यूनिसेफ सद्भावना राजदूत के का नाम बताइए जिन्होंने विश्व टीकाकरण सप्ताह के दौरान वैश्विक टीकाकरण अभियान का नेतृत्व किया है। तो आंसर हो जाएगा डेविड बेकहम। इससे पहले मैं आपको तीन से चार बार बता चुका हूं कि अभी हाल ही में विश्व टीकाकरण अभियान मनाया गया है। तो ये विश्व टीकाकरण अभियान कितने अप्रैल से कितने अप्रैल तक है, ये आप लोग कमेंट करके बताएं। इसी दौरान पर पूरे विश्व में कोविड का टीका लगाया जा रहा है। तो ऐसे में इस कोविड के टीके और टीकाकरण के अभियान को बढ़ाने की दिशा में हमारे जो डेविड बेकहम हैं उन्होंने बहुत अहम भूमिका निभाई है। यूनिसेफ के सद्भावना राजदूत होने के साथ साथ में उन्होंने इस टीकाकरण के अभियान को प्रमोट किया है। तो डेविड बेकहम इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन बनेगा कि सर्बिया देश में संपन्न होने वाली सर्बिया देश में संपन्न होने वाली जीएम राउंड रॉबिन रुजाना जोरा थ्री 2021 शतरंज टूर्नामेंट किसने जीत लिया है? तो आंसर हो जाएगा सर्बिया देश में होने वाली इस प्रतियोगिता को हाल ही में अर्जुन कल्याण ने जीत लिया है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रतियोगिता का नाम है जीएम राउंड रॉबिन रुजाना रो जोरा थ्री, ये इसका नाम है और इसको हाल ही में अर्जुन, भारत के अर्जुन कल्याण ने जीत लिया है। ये एक शतरंज की चैंपियनशिप है जिसको अर्जुन ने कल्याण ने जीत लिया है। आगे चलते हैं, किस प्रकार के इन्वेस्टमेंट करने के लिए एक्सिस बैंक ने एक्सिस डायरेक्ट रिंग नाम से एक मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया है? तो आंसर हो जाएगा एक्सिस बैंक ने हाल ही में ये जो ऐप लॉन्च किया है इससे आप स्टॉक मार्केट में पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आप इसका फोटो भी देख सकते हैं। इसमें देखो एक दिख रहा है बियर और एक दिख रहा है बुल, और ये जो टर्म है बियर एंड बुल ये स्टॉक मार्केट से रिलेटेड है। बियर एंड बुल का स्टॉक मार्केट में मतलब क्या होता है आप लोग बताइएगा।
तो ये जो एक्सिस डायरेक्ट रिंग, ये रिंग आपको दिख रही होगी नाम से, ये जो मोबाइल ऐप है ये एक ट्रेडिंग ऐप है जिसके माध्यम से आप शेयर की खरीद फरोख्त कर सकते हैं। तो एक्सिस बैंक के द्वारा हाल ही में इसको लॉन्च किया गया है। एक्सिस बैंक के बारे में डिस्कस करें, इसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में करी गई थी, उन्नीस सौ तिरानवे में करी गई थी। इसका जो हेडक्वार्टर है ये मुंबई महाराष्ट्र में स्थित है। इसके जो एमडी और सीईओ हैं उनका नाम है अमिताभ चौधरी। इसके जो चेयरमैन हैं उनका नाम है श्री राकेश मखीजा। अगला प्रश्न बनेगा कि हाल ही में कौन पहली भारतीय एशियन बनी है जिन्हें वाइल्ड इनोवेटर अवार्ड प्रदान किया गया है? तो आंसर हो जाएगा doctor Kriti K Karanth. Option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा कि डॉक्टर कृति के करंथ जो है पहली ऐसी भारतीय बनी है और पहली ऐसी एशियन भी है जिनको वाइल्ड इनोवेटर अवार्ड से सम्मानित किया गया है। कृति के करंथ का फोटो आपको दिखाना चाहूँगा। ये देखिए लिखा है Kriti Karanth becomes first Indian women to get wild innovator award. ठीक है, यहाँ पर आप कृति के करंत का फोटो देख सकते हैं, कृति के करंत का फोटो देख सकते हैं जिनको इस अवार्ड से हाल ही में सम्मानित किया गया है। आगे चलते हैं, ये जो अवार्ड है इन्हें वाइल्ड एलिमेंट्स फाउंडेशन के द्वारा दिया गया है। इस अवार्ड को पाने वाली वो पहली एशियन भारतीय महिला बनी है। कृति के करंत करती क्या है? वे इस समय बेंगलुरु में स्थित centre for wild life studies, centre for wild life studies में, में चीफ कंजर्वेशन साइंटिस्ट के तौर पर काम कर रही हैं, जिनको इस अवार्ड से सम्मानित किया, किया गया है। अगला प्रश्न है, कितने देशों ने हाल ही में मिलकर आपूर्ति श्रृंखला लचीलापन पहल की शुरुआत करी है? इंग्लिश में बोलेंगे सप्लाई चेन रेजिलेंस इनिशिएटिव। तो हाल ही में तीन देशों ने मिलकर, कितने तीन देशों ने मिलकर सप्लाई चेन रेजिलियंस इनिशिएटिव को लॉन्च किया है, इसको शुरू किया है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब ये तीन देश कौन-कौन से हैं? ये तीन देश हैं इंडिया, जापान, ऑस्ट्रेलिया। इनके नाम भी आपसे एग्जाम में पूछेंगे। इन्होंने सप्लाई चेन से किसी भी चीज़ की जो आ, सप्लाई होती है उसके लिए एक सप्लाई चेन बनाना पड़ता है। तो इस सप्लाई चेन को हाल ही में इन तीनों देशों ने शुरू किया है।
इस नई पहल को शुरू करने के पीछे का कारण क्या है? एक्चुअल में ये सब देश मिलकर आपस में चाइना को बाइकआउट करना चाहते हैं। चाइना देश पर इनकी जो डिपेंडेंसी है उसको कम करने के लिए भारत, जापान और ऑस्ट्रेलिया ने मिलकर इस नए सप्लाई चेन इनिशिएटिव को लॉन्च किया है, जिसका नाम है supply chain resilience initiative. Bharat, Japan और ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया के बारे में बात करें, प्राइम मिनिस्टर का नाम है स्कॉट मॉरिसन, कैपिटल हो जाएगी कैनबरा। जापान के बारे में, जापान की कैपिटल है टोक्यो, करेंसी है जापानीज येन और प्राइम मिनिस्टर का नाम है योशिहिदे सुगा। क्वेश्चन बनेगा, पैसिफिक एशिया ट्रेवल एसोसिएशन के नए सीईओ कौन बनाए गए हैं? पैसिफिक एशिया ट्रेवल एसोसिएशन के नए जो सीईओ हैं वो बनाई गई हैं Liz Ortiguera. Option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा, लिज ऑर्टिगुएरा को बनाया गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं PATA organisation Pacific Asia travel association और इसकी जो नई सीईओ हैं लिज ऑर्टिगुएरा को बनाया गया है, जिनका एक फ़ोटो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। क्वेश्चन बनेगा कि भारत का पहला three D printed three D printed house किस संस्था के परिसर में केवल पाँच दिनों में बनकर तैयार कर दिया गया है? तो आंसर हो जाएगा आईआईटी मद्रास। दोस्तों आईआईटी मद्रास के अंदर भारत का पहला थ्री डी प्रिंटेड हाउस जो है हाल ही में बना दिया गया है। इसमें आप इसका फोटो भी देख सकते हैं। ये जो घर है इसको नॉर्मली जिस तरीके से हमारे घर बने होते हैं वैसे नहीं बनाया गया है। ना तो ईंटें का इस्तेमाल हुआ है, ना तो मसाले का इस्तेमाल हुआ है। इसको बनाने के लिए थ्री डी प्रिंटेड टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हुआ है, जिसमें कि इसका एक फ़ोटो देख सकते हैं, लिखा है India's first three D printed house build in I I M campus, I I T M campus. तो आईआईटी मद्रास के कैंपस में इसको बनाया गया है। और इसका उद्घाटन किसने किया है? इसका उद्घाटन किया है भारत की फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी ने। निर्मला सीतारमन ने इसका उद्घाटन हाल ही में किया है, ये भी आपको याद रखना है। दोस्तों आज का क्वेश्चन जिसका आंसर आपको देना है आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। अपना आंसर कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें।